कोरोना के इस विकट दौर में रोजगार के बाद अगर कुछ सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है तो वो है शिक्षा। कोरोना की वजह से शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। उसे दुरुस्त करने के लिए नए सिरे से प्रयास किए जा रहे हैं। कोरोना संकट काल में पढ़ाई को लेकर शैक्षणिक संस्थानों के सामने जिस तरह की चुनौती खड़ी हुई है, उसे देखते हुए आने वाले दिनों में शिक्षा के क्षेत्र में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। फिलहाल जो अहम बदलाव होने जा रहा है, उनमें उच्च शिक्षण संस्थानों में अब प्रत्येक कोर्स की पढ़ाई ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में मिली-जुली व्यवस्था लागू करने की तैयारी जारी है। जो प्रस्ताव है उसके तहत 40 फीसद या उससे ज्यादा का कोर्स ऑनलाइन पढ़ाया जाएगा, जबकि 60 फीसद कोर्स को ऑफलाइन पढ़ाने का विचार किया जा रहा है। यूजीसी की उच्च स्तरीय कमेटी ने फिलहाल इसकी सिफारिश की है, जिसे देश के सभी विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों को राय शुमारी के लिए भेजा गया है। माना जा रहा है कि उच्च शिक्षण संस्थानों की राय आने के बाद इस पर कोई अंतिम फैसला ले लिया जाएगा। इस ड्राफ्ट में पढ़ाई के साथ-साथ इसी पैटर्न पर परीक्षा कराने का भी प्रस्ताव दिया गया है, यानी परीक्षा भी कोर्स के 40 फीसद हिस्से की ऑनलाइन होगी, जबकि बाकी कोर्स की परीक्षा ऑफलाइन कराई जा सकती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऑनलाइन परीक्षा किस तरीके से कराया जाएगा, तो हम बता दें कि प्रस्ताव के तहत ऑनलाइन परीक्षा के लिए अलग-अलग तरीकों का जिक्र किया गया है, जिनमें वाया वॉइस यानी आवाज के जरिए open book exam, online assessment जैसे उपाय सुझाए गए हैं। कोरोना संकट काल में यूजीसी ने पिछले साल ही जारी की गई गाइडलाइन में सभी विश्वविद्यालयों से 30 फीसद कोर्स को ऑनलाइन पढ़ाने का सुझाव दिया था। हालांकि ज्यादातर विश्वविद्यालयों के पास ऑनलाइन पढ़ाने के लिए जरूरी इंतजाम न हो पाने की वजह से इसे टाल दिया गया था। इस बीच ड्राफ्ट में कमेटी ने सभी उच्च शिक्षण संस्थानों से ऑनलाइन की जरूरी सुविधाएं जुटाने को कहा है, जिसे पूरा नहीं किया जा सका। अब जबकि एक बार फिर से देश में कोरोना की वजह से पढ़ाई बाधित हो रही है, तो ऐसे में फिर से इसे मुकम्मल करने पर जोर दिया जा रहा है। नई व्यवस्था के तहत इसमें स्मार्ट क्लासरूम, सभी शिक्षकों को ऑनलाइन पढ़ाने का प्रशिक्षण, ऑनलाइन पाठ्य सामग्री का विकास आदि शामिल है। वैसे भी जिस तरह की स्थिति है उनमें ऑनलाइन पढ़ाई और परीक्षा दोनों ही अहम होगी। लेकिन सवाल उठता है कि क्या मोबाइल और नेट के भरोसे छात्रों के भविष्य को उज्जवल बनाया जा सकता है?
आज भी देश के अधिकांश इलाकों में बिजली की भारी दिक्कत है। कई छात्रों के पास स्मार्टफोन नहीं होता जिससे वह डिजिटली जुड़ पाए। कहीं नेटवर्क की समस्या तो कहीं डेटा का दिक्कत। ये ऐसी समस्याएं हैं जिन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। बोर्ड और सरकार को ऑनलाइन पढ़ाने पर कोई अंतिम फैसला करने से पहले इन छात्रों की परेशानियों को भी दूर करना होगा।